क्या ब्रिटिन के लोगों को यूट से बाहर आने की सजा मिल रही है ये आरूप है ब्रिटिन के उन नागरिकूं का जो गर्मी से निजाद पाने के लिए फ्रांस के लिए निकले लेकिन उन्हें फ्रांस में घुसने से पहले ही रोप दिया गया विकेंड पर फ्रांस जा रही करीब दो लाख पचास हजार गाड़ियां जाम में फस गई फ्रांस कह रहा है कि ऐसा सुरक्षा जाज के लिए क्या जा रहा है जबकि ब्रिटिन के लोग कह रहे हैं कि उन्हें एरोपिय यूनियन छोड़ने की सजा मिल रही है क्या EU से बाहर निकलने की ये सजा है सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे ही सवाल वाइरल हो रहे हैं फ्रांस की सीमा पर 15 क्लोमीटर से भी ज्यादा लंबा जाम लगा है सोमवार था कि इस जाम से निजात मिलने के आसार है दरसल ब्रिटिन में इस समय जबरदस्त कर्मी पड़ रही है इंगलेंड की कई शहरों का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है इसकी वजह से लोग फ्रांस और दूसरे ठंडे देशों की ओर जा रहे हैं वीकेंड होने की वजह से ट्रैपेक पर कई गुना ज्यादा बोच पड़ गया है करीब धाई हजार गाड़ियां जाम में फस गई है भूक और प्यास से लोगों का बुरा हाल था लोग परिशान होकर सड़क पर ही गाड़ी खड़ी कर सोग है ब्रिटिन पुलिस ने हेलिक ब्रिटन के ओफ सरकार से इस जाम को जल्द से जल्द कखत्म कराने की कोशिशों में लगे ब्रिटन सरकार ने अपने लोगों को फ्रांस के पॉर्ट ऑफदोर शेहर की ओर ना जाने की एडवाईजरी जारी की है ब्यॉरर रपोर्ट स्थीअ मिडिया झाल झाल